नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो यूपीएससी के एस्पिरेंट्स के लिए है। तो इस बार क्या हुआ है, ओटीआर बहुत ही अहम मुद्दा बन गया है, क्योंकि यूपीएससी जितने भी एग्जाम कंडक्ट कराती है, एनडीए, सीडीएस और यूपीएससी आईएएस के सिविल सर्विसेज के जो भी एग्जाम कंडक्ट कराती है, सब के लिए इन्होंने ओटीआर कर दिया है। एनडीए सीडीएस के लिए तो पहले ही इन्होंने ओटीआर कर दिया था, लेकिन अभी क्या है कि यूपीएससी के जो एग्ज़ाम होते हैं आईएएस पीसीएस के, उसके लिए भी इन्होंने ओटीआर कर दिया है। ओटीआर क्या है और फॉर्म भरते समय कुछ सावधानी आपको बरतनी है, वो मैं आपको बताऊंगा, कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी भी बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखना। देखिए ओटीआर क्या, ये तो फुल फॉर्म तो आपको ही पता होगी, वन टाइम रजिस्ट्रेशन होता है। पहले क्या होता था, हर जितने बार फॉर्म आते थे हर बार आपको पूरा एप्लीकेशन न्यू भरना पड़ता था, लेकिन इस बार ओटीआर में क्या है कि आपको एक बार डिटेल भर देनी है। डिटेल भरने के बाद में जो है आपके जितने भी फॉर्म आएंगे बस आपको क्लिक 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 करके फ़ीस जो भी होगी फीस कट के आपका फॉर्म भर जाएगा। आपको दोबारा से इतना पूरा झमेले में पड़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, लेके चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। देखिए ये नोटिस इन्होंने डाला था, ये पाँच जनवरी को नोटिस जो है आ चुका है। और आप सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए इन्होंने क्या बोला कि तीन तारीख को तीन तारीख को ये एक मतलब कुछ पंजीकरण के लिए वेबसाइट पर ये सब कर दिया गया है। और ओटीआर क्या है, ओटीआर एक रजिस्ट्रेशन है यूपीएससी के जितने भी भर्ती आएंगी उन सभी के लिए। इसमें ऐसा नहीं है कि आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया तो फॉर्म भर दिया, ऐसा नहीं है। रजिस्ट्रेशन एक जैसे फेसबुक पर प्रोफाइल बनाते हो ना, एक तरह से आप प्रोफाइल बना रहे हो, उसमें अपना पूरा डेटा भर रहे हो, आपका पूरा डेटा रहेगा। जैसे ही फॉर्म आएगा तो उधर आपको दिख जाएगा, न्यू जो भी नोटिफिकेशन आएगा वहाँ पर क्लिक करके आपका फॉर्म बहुत जल्दी भर जाएगा। आपको वो डिटेल भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जो आ, कभी भी मतलब अब तक आप भरते आए हो, वो वहीं से फैच करके पूरा फॉर्म भर जाएगा। आपको कुछ चीज़ भरनी पड़ेगी, ठीक है। आ, और ऐसा नहीं है, ये ओटीआर ऐसा है कि बहुत लोग बोलते थे अरे ओटीआर के बाद में हम कुछ चेंज नहीं कर सकते, लेकिन ये ओटीआर ऐसा है, इसके ओटीआर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप सारी चीज़ जो भी अपनी डिटेल है, इंपॉर्टेंट डिटेल जो भी है, नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह सब कुछ चेंज कर सकते हो, केवल अपना मोबाइल नंबर और अपनी ईमेल आईडी चेंज नहीं कर सकते। और एक ईमेल आईडी एक मोबाइल नंबर से केवल एक ही ओटीआर हो पाएगा। इसमें ऐसा नहीं होगा कि एक मतलब मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी से कोई दो रजिस्ट्रेशन नहीं होंगे, केवल एक ही रजिस्ट्रेशन होगा। इन्होंने ऐसा यहाँ पर सब कुछ बोल के रखा है, ठीक है। और आप अपनी प्रोफाइल को अपडेट भी कर सकते हो। मैं वेबसाइट पर दिखा रहा हूँ, ये वेबसाइट है ओटीआर की, ठीक है। ओटीआर बेनिफिट इन्होंने क्या क्या देखिए बोला है, इसके फ़ायदे इसमें भी इन्होंने बताए हैं। आवेदक को अपना जो व्यक्तिगत विवरण है केवल एक ही बार भरना पड़ेगा, उसके बाद में कभी भी नहीं भरना पड़ेगा। और अपने फ़ोटो सिग्नेचर एक बार अपलोड करने की आवश्यकता, आप भविष्य में उनको चेंज जो है कर सकते हो ट्वेंटी फोर सेवन, कभी भी चौबीस घंटे सातों दिन कभी भी चेंज कर सकते हो। और ओटीआर में दर्ज जो भी सूचना है डिजिटल रूप में कभी भी कहीं से उपलब्ध होंगी, ठीक है।
सरकारी नौकरी की भिन्न भिन्न जो भी सूचना या फॉर्म आते हैं तो आपको यहाँ मिल जाएंगे, आप यहीं से फॉर्म भर पाओगे। और फोटो मैंने वो बता दिया, आप सारा डेटा अपडेट कर सकते हो ओनली। देखिए यहाँ पर उन्होंने बोला है, इसको मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ दिख रहा होगा नोट में इन्होंने बोला है कि जो OTR है उसमें आप अपनी सारी डिटेल चेंज कर सकते हैं ओनली मोबाइल नंबर और ईमेल को छोड़कर। ओके, और यहाँ पूरा प्रोसेस दे रखा है। और जो आपको सावधानी, जो मतलब मैं यही बोलूँगा, देखिए ये तो है कि आप बाद में चेंज कर सकते हो अगर गलत हो जाएगी, लेकिन वो मौका ही मत दीजिए। रजिस्ट्रेशन में आपसे email, mobile number, name, gender, category, माता पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ और डोमिसाइल स्टेट वगैरह ये पूछेगा। और लॉगिन करोगे तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, मोबाइल पर OTP आएगा, उसके बाद जनरेट होने के बाद आपको अपना पासवर्ड जो है चेंज करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद आ, ये वेरीफाई डिटेल बोला, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों वेरिफिकेशन होंगे, दोनों पर OTP जाएगा, ईमेल आईडी भी वेरीफाई होगी और आपका मोबाइल नंबर भी वेरीफाई होगा। उसी के बाद आगे का प्रोसेस इसमें जो है हो पाएगा। उसके बाद आपको एक डैशबोर्ड मिलेगा, उस डैशबोर्ड में आप personal detail, other detail, academic detail, photo, signature ये सब देख सकते हो और आपने जितने फॉर्म भरे हैं उसके भी स्टेटस वगैरह देख सकते हो। यहाँ पर देख रहे होंगे साइन अप में ये थ्रू ई फॉर्म करके इन्होंने ऐसे करके बोल रखा है। ओके, और यहाँ से आप और भी चीज़ देख सकते हो। इसमें स्टेप यहाँ भी दे रखे हैं, registration, login, verify detail, file detail, validation, OTR generated, ऐसे करके OTR आपका जनरेट हो जाएगा। अभी ओनली दो हज़ार तीन सौ छियासी OTR register हो चुके हैं। ये अभी तक की जानकारी, अगर इस वीडियो आएगी ना तब तक को बहुत ज़्यादा हो चुके होंगे वैलिडेटेड, जिसमें तीन सौ सतहत्तर और तीन सौ पचहत्तर OTR generate हो चुके हैं। ठीक है, तो अभी बहुत कम है, आप अपना जनरेट कर सकते हैं। वेबसाइट ओपन है, मैं नीचे लिंक दे दूंगा, और कुछ भी पूछना चाहते हो तो पूछ सकते हो, कमेंट सेक्शन खुला रहेगा, मैं आपको जवाब देता रहूँगा। OTR बहुत ही अच्छी चीज़ है। ठीक है, उसके बाद में क्या अपने मोबाइल से भी फॉर्म भरवाओगे, कोई भी कैसी भी परेशानी नहीं आएगी। तो वीडियो कैसी लगी बताना, कमेंट में बताना। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और आपसे मेरी प्यार भरी दिल से राम राम।